पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से जो नदी सिंधु की सहायक नदी नहीं है, यानी सिंधु की सहायक नहीं है, वह कौन सी है? तो अगर आपने हमारे पहले से फॉलोअर हैं, अगर आप हमारे पहले से वीडियो को देखते आ रहे हैं, तो मैं आपको इसके बारे में एक ट्रिक भी बताया था बहुत पहले, और उस ट्रिक को मैं एक पर यहाँ पे छोटा सा शेयर करना चाहूँगा। वो ट्रिक हमारा क्या था, शराब चिलम, ठीक है। शराब चिलम से मैंने आपको कैसे याद कराया था वो मैं एक बार डिस्कस कर लेते हैं। शराब और चिलम तो थोड़ा सा फनी है बट आपको याद रखने में दिक्कत नहीं होगा। देखिए कैसे याद रख सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि वो कौन-कौन से नामे हैं जो कि आपको याद रखना है। सिंधु की सहायक नदी कौन-कौन से होता है, एक तो श्योक नदी याद रख सकते हैं, सतलज होता है, चिनाब, रावी, व्यास, झेलम और कुर्रम, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको मेनली सतलज, चिनाब, रावी, व्यास और झेलम, इन पांच नामों को याद रखना है क्योंकि अक्सर पेपर में आपको यही पांच नाम देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो देखिए स से हम याद रख सकते हैं, श्योक नदी भी याद रख सकते हैं और स से आपका सतलज भी हो जाता है, ठीक है। रा से रावी हो गया और ब से आप व्यास जो लिखते हैं, व्यास ये आपका हो जाएगा व्यास, ठीक है, व्यास। और ची का मतलब हो गया चिनाब और लम का मतलब हो गया झेलम, शराब झेलम ये आपका हो गया झेलम, क्लियर। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी, आप नामों को याद रख लीजिए, अच्छी बात है। तो यहाँ पे हमसे प्रश्न में पूछा गया कि सहायक नदी नहीं है, तो यहाँ पे कह सकते हैं कोसी जो नदी है वो इसकी सहायक नदी नहीं है, यानी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option B. Clear friends. Kosi नदी को बिहार के शोक के रूप में जाना जाता है, ये प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं, इसको याद रखना है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी नदी अमरकंटक पठार से नहीं निकलती है? अमरकंटक पठार से नहीं निकलती है। बात हम लोगों ने वहाँ पे सोन नदी के बारे में किया था, तो थोड़ा सा हम लोग ऊपर चलते हैं और उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सोन के बारे में एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको और बताता हूँ। देखिए सिंधु नदी, सॉरी सिंधु नदी की बात कर रहे थे ना, तो सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि अक्सर ये पूछा जाता है। सिंधु नदी मानसरोवर झील के निकट कह सकते हैं चेमायंगडुंग, ठीक है, चेमायंगडुंग, चेमायंगडुंग ग्लेशियर या फिर इसको बोखरचू हिमानी कहा जाता है, वहाँ से इस नदी का उद्गम होता है, ठीक है। यानी ये एक हिमालय पार की नदी है, ये अक्सर पूछे जाते हैं हिमालय पार की नदी कौन कौन सी है। आगे हमारे पास क्वेश्चंस भी है, दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न है कि अमरकंटक पठार से नहीं निकलती है, तो ध्यान दीजिएगा अमरकंटक पठार से हम कह सकते हैं दो नदियाँ निकलती हैं। जैसे पश्चिम की तरफ अगर हम बात करें तो नर्मदा नदी हो जाता है और उत्तर की तरफ सोन नदी हो जाता है, ठीक है, सोन नदी। तो यहाँ पे सोन हो गया और नर्मदा नदी हो गया। गोदावरी नदी का उद्गम अमरकंटक से नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। तो बात कर लेते हैं कि गोदावरी नदी कहाँ से उद्गम होता है। जो लोग हमारे पेड कोर्सेज में जुड़े हैं उनको बता दूं कि आज ही मैंने प्रायद्वीपीय भारत की जो प्रमुख नदियाँ हैं उनसे संबंधित नोट्स प्रोवाइड करा है, आप उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा और इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपका सारा डाउट्स क्लियर भी हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ बताया गया था, तो आपने उस नोट्स में पढ़ा होगा, आपको बताया गया था कि नासिक जिले के त्र्यंबक गांव से निकला था, ठीक है। नासिक जिले के त्र्यंबक गांव से ये नदी निकलती है। इसे हम लोग दक्षिण गंगा या फिर बृहद गंगा के नाम से जानते हैं। इसकी सहायक नदियों में अगर हम बात करें तो पेन गंगा, वेनगंगा, पर्णहिता, इंद्रावती, पूर्णा, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बस इतने सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। चलिए
हेलो एवरीवन, एक बार फिर से टेस्ट बुक की तरफ से सिलेक्शन का संकल्प करके सेल स्टार्ट हो चुका है, जो कि ग्यारह से लेकर के तेरह दिसंबर तक है। और हम आपको रिकमेंड करेंगे ईयरली Testbook Pass के बारे में, जिसमें आपको 650 से ज़्यादा एग्जाम्स कवर होंगे, साथ ही साथ छप्पन हज़ार से ज़्यादा आप mock test यहाँ पे लगा सकते हैं। और इस कोर्स की जो प्राइस थी वो दो सौ निन्यानवे था, लेकिन अभी फ़िलहाल सेल में चल रहा है दो सौ उनहत्तर। और अगर आप हमारे कूपन कोड ZONE का यूज़ करते हैं, ध्यान रखिएगा ZONE का यूज़ करते हैं, तो आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी है। और अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करिए, जाइए। जैसे ये कूपन आप अप्लाई करते हैं तो आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। और ध्यान रखिएगा ये आपका ईयरली पास Testbook Pass होगा, जिसमें आपको 650 से ज़्यादा एग्जाम्स कवर हो जाएंगे और काफ़ी कम कीमत में आपको मिल रहा है, जस्ट दो सौ उनहत्तर में आपको देखने को मिल रहा है। और आप 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी इसमें मिल जाएगा। तो अब यार आपको क्या चाहिए, जाइए जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है।
नंबर थर्ड देखिए, रुद्रप्रयाग निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? रुद्रप्रयाग, तो इसको याद रखने के लिए बहुत सिंपल सा तरीका होता है, अमरूद याद रख लीजिए, अमरूद यानी कि गुआवा, ठीक है, अमरूद। तो देखिए अलकनंदा और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम रुद्रप्रयाग में होता है। तो ढूंढ लीजिए कहाँ पे ऑप्शन है, अलकनंदा और मंदाकिनी, ऑप्शन बी हो गया, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से। और अलकनंदा और भागीरथी की हम बात करें तो ये हो जाता है देवप्रयाग, इन दोनों नदियों का संगम होता है देवप्रयाग में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। भागीरथी और भिलांगना नदी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर आपका भारत का सबसे ऊंचा जो बांध है टिहरी डैम स्थित है उत्तराखंड में, Tehri dam. Clear. Next one, Bharat की निम्न नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? देखिए डेल्टा नहीं बनाती है, इसका मतलब ये हुआ कि जो नदियाँ, ध्यान दीजिएगा हमारे तरफ अगर हम बात करें कि पूरे इंडिया में दो तरह से नदियाँ बहती है। एक तो आपका अरब सागर में गिरती है, पश्चिम की तरफ जो नदियाँ बहते हुए अरब सागर में गिरती हैं वो एक सेंचुरी का निर्माण करती है, ठीक है, सेंचुरी का निर्माण करती है। और जो नदियाँ पूर्व की तरफ बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो डेल्टा का निर्माण करती है। तो इस तरह से याद रखना है, जो भी नदी आपका बंगाल की खाड़ी में गिरेगा वो डेल्टा का निर्माण करेगा, और जो इधर गिरेगा अरब सागर में जो गिरेगा वो डेल्टा का निर्माण नहीं करता, वो एसेंचुरी का निर्माण करता है, ठीक है। तो पिछली बार के एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो यहाँ पे क्लियरली आपको समझ आ जाना चाहिए कि डेल्टा नहीं बनाती वो नदी कौन सी होगी। तो गंगा भी आपका गिरता है आपका पूरब में बंगाल की खाड़ी में, गोदावरी भी आपका उधर ही गिरता है, महानदी भी जा करके उधर ही गिरता है। लेकिन ताप्ती नदी जो है वो कहाँ पे गिरता है? अरब सागर में गिरता है। यानी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
ठीक है, अब बात करें हम लोग ताप्ती, जिसको तापी नदी भी कहा जाता है, इसका उद्गम कहाँ से होता है ये ध्यान रखना है। इसका उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान से सतपुड़ा श्रेणी से निकलता है। ठीक है, सतपुड़ा श्रेणी से, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न है कि नदी जो भ्रंश घाटी से होकर के बह-, बहती है वो कौन सी है? भ्रंश घाटी किसे कहेंगे? जब दो पहाड़ियों के बीच से जो नदी गुजरेगी उसको हम लोग कहते हैं भ्रंश घाटी। यहाँ पे तो आपको मैंने बताया था, इससे पहली वाली जो वीडियो अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ऊपर में आपका विंध्य होता है, नीचे आपका जो कि सतपुड़ा होता है और इसके बीच से हमारा गुजरता है नर्मदा नदी। तो इसे कह सकते हैं ये आपका भ्रंश घाटी से होकर के गुजरता है, इसलिए ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। क्लियर। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए ताकि आपको इसी तरह की हमेशा कंटेंट मिलती रहे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एसेंचुरी नहीं बनाती है? अब एसेंचुरी नहीं बनाती इसका मतलब ये हुआ कि वो नदी जो इधर नहीं गिरती होगी, यानी इधर गिरती होगी, डेल्टा बनाती होगी। तो नर्मदा भी आपका इधर ही गिरता है, मांडवी आपका इधर ही गिरता है और यहाँ पे तापी की बात करें तो ये भी आपका अरब सागर में गिरता है, लेकिन महानदी आपका जा करके बंगाल की खाड़ी में गिरता है। ठीक है, तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी, राइट। अब अगर हम बात करें महानदी का उद्गम कहाँ से होता है तो इसके संबंध में कुछ पॉइंट्स बात कर लेते हैं। इसका उद्गम छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के सिहावा पहाड़ी से होता है, सिहावा के नज़दीक होता है, ये याद रखेंगे। ठीक है, तो इतने सारे पॉइंट्स आपको याद रखना है। चलिए, गोवा जो है वो मांडवी नदी के किनारे ही स्थित है, ये याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नांकित में से किस नदी का स्रोत मैकाल श्रेणी नहीं है? तो मैकाल श्रेणी निम्नलिखित में से किसका स्रोत नहीं है? क्या होगा राइट आंसर? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, यानी ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया था जो ताप्ती है या फिर तापी कह सकते हैं, ये मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान से सतपुड़ा श्रेणी से निकलता है, ना कि मैकाल श्रेणी से। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका हो जाएगा option B, Satpura, sorry Tapti. ठीक है, तापी या फिर ताप्ती कह सकते हैं। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित नदियों में से कौन एक यमुना की सहायक नदी नहीं है? ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यमुना की सहायक नदियों को याद रखना है। यमुना की सहायक नदी हो जाता है बेतवा, केन और यहाँ पे चंबल, ये तीन जो नदियाँ ये यमुना की सहायक नदी है। रामगंगा की बात करें तो ये आपका गंगा की सहायक नदी है। ठीक है, ये गंगा की सहायक नदी है, इसको याद रखना। तो right answer will be option D, right. Next one, निम्नांकित में से क्रेटर निर्मित झील है, क्रेटर निर्मित झील कौन सा है? तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन पता होगा, right answer will be option D, Lonar झील। लोनार झील महाराष्ट्र में पड़ता है और यहाँ पे कह सकते हैं ये एक प्रकार का क्रेटर निर्मित झील है। हाल ही में लोनार झील चर्चा में इसलिए भी था क्योंकि इसको रामसर सूची में जोड़ा जा चुका है। ठीक है, तो correct answer will be option A.
आगे देखिए अगला पॉइंट्स क्या है, निम्नांकित में से जो नदी अमरकंटक से निकलती है वह कौन सा है? अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है? ऊपर में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि पश्चिम की तरफ से हमारा नर्मदा नदी निकलता है और उत्तर की तरफ बहता है जाकर के ये गंगा नदी में मिलता है, वो है सोन। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा सोन। ठीक है, सोन किसकी सहायक नदी है? तो ये कह सकते हैं आपका गंगा की सहायक नदी है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट ये है कि निम्नांकित में से या फिर निम्नलिखित में से किस नदी को बृहद गंगा के नाम से जाना जाता है? एकदम वीवीआई प्रश्न है। बृहद गंगा या फिर हम इसको एक और नाम से जानते हैं दक्षिण गंगा, और ये हमारा हो जाता है गोदावरी। ठीक है, बृहद गंगा या फिर दक्षिण गंगा गोदावरी को कहा जाता है। और गोदावरी की मैंने आपको क्या बताया था, ये कहाँ से निकलता है? त्र्यंबक गांव से निकलता है, नासिक जिले में त्र्यंबक गांव से। इसकी सहायक नदियों में प्राणहिता और इंद्रावती काफ़ी फेमस है, याद रखना, पेनगंगा, वेनगंगा, पूर्णा और मंजरा। चलिए अगला पॉइंट, सिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? सिप्रा, सिप्रा नदी से संबंधित अक्सर एक प्रश्न पूछा जाता है कि सिप्रा जो उज्जैन है किस नदी के किनारे बसा है? सिप्रा नदी के किनारे उज्जैन। तो यहाँ पे कह सकते हैं किसकी सहायक नदी है? ये चंबल की सहायक नदी है, option B Chambal. Next point, Himalaya के अपवाह तंत्र में जो नदी तंत्र सम्मिलित नहीं है वह कौन सा है? हिमालय के अपवाह तंत्र में तो यहाँ पे कह सकते हैं जैसे महानदी, ये हिमालय से संबंध बिल्कुल भी नहीं रखता है, हिमालय के अपवाह तंत्र से संबंधित नहीं रखता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, right. Okay, next one देखिए, सिंधु की निम्नांकित में से कौन सी सहायक नदी पीर पंजाल से निकलती है? देखिए फ्रेंड्स, जो भी प्रश्न यहाँ पे कराया जा रहा है वो एग्जाम्स ओरिएंटेड है, इनको अच्छे से याद रखिएगा। अगर आपको याद है तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है कि आपको याद है। जो याद नहीं है उसको नोट डाउन जरूर किया करें। हम हमेशा आपको रिकमेंड करते हैं जो प्रश्न आपको याद नहीं है उसको रिकमेंड करते हैं कि आप नोट डाउन कर लीजिए, ताकि रिवीजन्स आप बार बार करेंगे तो वो प्रश्न आपको याद हो जाएगा। ठीक है ना। तो यहाँ पे कह सकते हैं पीर पंजाल से निकलती है, वो हो जाएगा सही आंसर आपका झेलम। झेलम बिल्कुल सही आंसर है। हाल ही में एक झेलम से प्रश्न आया था जो कि ई एस आई मेंस में आपको पता होगा और आपने दिया है, तो क्या प्रश्न था? बारामुल्ला किस नदी के किनारे स्थित था? झेलम नदी के किनारे ये पूछा गया था। सिंधु की सहायक नदी भी है, याद रखना है। कावेरी नदी किन राज्यों से गुजरती है? कावेरी नदी किस राज्यों से गुजरती है? क्या होगा राइट आंसर? कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा के नाम से जानते हैं। दक्षिण की गंगा, इसका उद्गम कर्नाटक के कुर्ग जिले के ब्रह्मागिरी पहाड़ी से होता है, इसको याद रखना है। अगर हम बात करें कि ये किन राज्यों से होकर के गुजरता है तो कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल से होकर के गुजरता है। Right answer will be option B, right. आगे देखिए अगला पॉइंट्स क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरावली पर्वतमाला से निकलती है? बताइए कौन सी नदी अरावली पर्वतमाला से निकलती है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होगा? आई होप कि आपने गेस किया होगा ऑप्शन सी को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लूनी नदी।
लूनी नदी कहाँ से निकलती है? तो ये राजस्थान के अजमेर ज़िले के नाग पहाड़ से निकलता है, ठीक है। अरावली पर्वतमाला में नाग पहाड़ से निकलता है अजमेर ज़िले में, और ये करीब 330 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करते हुए गुजरात के कच्छ के रण में, गुजरात के कच्छ के रण में जा कर के मिल जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला पॉइंट, हिमालय के निम्नलिखित में से किस नदी के द्वारा जलोढ़ शंकुओं का निर्माण नहीं होता है? जलोढ़ शंकुओं का निर्माण नहीं होता है। तो जलोढ़ शंख को हम जलोढ़ पंख के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे कह सकते हैं घाघरा नदी। घाघरा नदी किसकी सहायक नदी है? तो याद रखना है ये गंगा की सहायक नदी है, ठीक है ना। कोसी भी आपका गंगा की सहायक नदी ही है। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर के प्रवाहित होती है? तो भ्रंश घाटी से होकर के कौन सी प्रवाहित होती है? तो नर्मदा तो मैं आपको बताया ही था, और ताप्ती भी है, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इसको याद रखना, ऑप्शन बी। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से किस नदी की घाटी विवर्तकी है? यानी कि यहाँ पे भी हम कह सकते हैं भ्रंश घाटी से होकर के गुजरते हैं, किस नदी की घाटी विवर्तकी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ताप्ती, ठीक है, ताप्ती ऑप्शन ए। अगला पॉइंट्स, अमरकंटक पठार से कौन सी नदी नहीं निकलती है? अमरकंटक पठार से बस दो आपको याद रखना है, दो नदी निकलता है और वो है सोन, नर्मदा, गोदावरी यहाँ से नहीं निकलती है। सी हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर, ध्यान रखना है। चलिए अगला पॉइंट देखिए, नेक्स्ट वन क्या है? अरावली पर्वतमाला महान जल विभाजक है। किसका किसका? अरावली जो पर्वतमाला है वो हम कह सकते हैं सिंधु और गंगा नदी के बीच का जल विभाजक है, ठीक है, इसको याद रखना है। और अरावली पर्वत से संबंधित आपको इसके पहले वाले जो पार्ट्स चल रहे थे उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से पर्वत से संबंधित सारी चीज़ें बताई गई हैं, तो आप पहले वाली वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए अगला पॉइंट्स, ब्रह्मपुत्र नदी किस प्रकार की नदी का उदाहरण है? ब्रह्मपुत्र नदी किस प्रकार की नदी का उदाहरण है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी को टिक करेंगे, पूर्ववर्ती नदी। अब ये पूर्ववर्ती कौन सी बला है तो मैं आपको बता दूं, देखिए पूर्ववर्ती नदी हम उसे कहते हैं वह नदी जो भू क्षेत्र को काट करके बहती है तथा अपने मार्ग को यथावत बनाए रखती है। यानी कि जैसे कि अगर हम उदाहरण के तौर पर देखें, एक हो गया आपका कोसी नदी, तो कोसी नदी क्या करता है, इधर उधर बहते चलता है, यानी वो अपने मार्ग को इधर उधर बदलते रहता है। लेकिन जो पूर्ववर्ती नदियाँ होती हैं, एक हम उदाहरण के तौर पे सतलज को भी ले सकते हैं, यहाँ पे ब्रह्मपुत्र भी हो जाता है, वो नदियाँ जो भू क्षेत्र को काट करके बहती ही तथा अपने मार्ग को यथावत बनाए रखती हैं, अपने मार्ग को इधर उधर बदलती नहीं रहती है, वो अपने मार्ग पर यथावत बनाए रखती है, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं पूर्ववर्ती नदी। और ब्रह्मपुत्र नदी भी आपका इसी का उदाहरण है, तो बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब ब्रह्मपुत्र नदी से दो तीन पॉइंट्स अक्सर पूछ जाते हैं, जैसे इसे हम लोग यरलुंग जांगपो ना, नाम से भी जानते हैं, यरलुंग जांगपो के नाम से जाना जाता है। बराक, दिबांग, कमिंग, लोहित, सुबनसिरी इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, बराक नदी हो गया, दिबांग, कमेंग, लोहित, सुबनसिरी, ये सभी इसकी प्रमुख सहायक नदियों में जाना जाता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए अगला पॉइंट्स, भागीरथी नदी निकलती है। बताइए भागीरथी नदी कहाँ से निकलता है? तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा गोमुख से निकलता है, गोमुख से निकलता है भागीरथी नदी, ऑप्शन ई। जिस राज्य में लूनी नदी बहती है, तो लूनी नदी हम लोगों ने ऊपर में देखा था, ये कहाँ से निकलता है? अजमेर जिले के नाग पहाड़ से निकलता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B, Rajasthan, option B को टिक करेंगे। निम्न में से किस नदी का प्रवाह मार्ग भारत में सबसे अधिक लंबा है? भारत में सबसे अधिक लंबा है तो कौन सा होगा? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑप्शन ए सतलज। ठीक है, सतलज करेक्ट है। सतलज से संबंधित अगर हम बात करें, सतलज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो मानसरोवर झील के समीप राकस ताल से निकलती है। तिब्बत में मानसरोवर झील के समीप राकस ताल से निकलती है और ये भी एक पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है। ठीक है, और भारत में अगर आपसे पूछ ले कि सतलज नदी भारत में कहाँ पर प्रवेश करती है, तो ये याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश में सिपकिल्ले दर्रे के पास। ठीक है, हिमाचल दर्रे में या फिर कह सकते हैं सिपकिला दर्रे के पास भारत में हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। दोनों तरफ से घुमा करके जो भी आप याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये चारों के चारों जो नदियाँ हैं वो सिंधु की सहायक नदियाँ, ठीक है, सिंधु की सहायक नदियाँ। अगला पॉइंट देखिए, चिल्का झील स्थित है। चिल्का झील कहाँ पे स्थित है? तो ये आपका कहाँ पे पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है, खारे पानी की झील है। तो हम लोग को मैंने कल आपको एक वीडियो बताया था, कल की वीडियो में आपको बताया था, जो भी हमारे समुद्र तट है, समुद्र तट को अलग-अलग नामों से जाना गया। तो ये हमारा जो उड़ीसा आता है, तो उड़ीसा को हम लोग क्या कहते हैं, यानी आंध्र प्रदेश से लेकर के जो उड़ीसा का तट होता है, उड़ीसा और ये कह सकते हैं कोलकाता, ये सभी जो इसके अंतर्गत पारादीप आता है, तो उस तट को हम लोग उत्तरी सरकार के तट के नाम से जानते हैं, या फिर हम इसे एक और नाम से जानते हैं जिसको डेल्टा तट के नाम से भी कह सकते हैं, उत्तरी सरकार तट या फिर डेल्टा तट। वो आपको कल की वीडियो में बताया गया था। आपके स्क्रीन पे एक पिक्चर भी दिख रहा होगा, इस पिक्चर पे देख करके भी आप समझ सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक के भागों को किस नाम से जाना जाता है, किस तट को किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इसको याद भी रखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है कि कोंकण तट कौन सा होता है, मलाबार तट का क्षेत्र कहाँ से कहाँ तक है। नेक्स्ट वन देखिए, नदी जो भारत नेपाल के मध्य सीमा बनाती है, भारत और नेपाल के मध्य सीमा बनाती है, वो नदी कौन सी है? काली नदी। B will be right answer, Kali नदी। करेवा हिमानीकृत वेदिकाएं पाई जाती हैं, करेवा हिमानीकृत वेदिकाएं पाई जाती हैं कहाँ पे? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हम किसके तरफ जा सकते हैं? सी, यानी झेलम घाटी के तरफ। C will be right answer, Jhelum घाटी के तरफ, राइट।
चलिए अगला पॉइंट्स, भागीरथी तथा अलकनंदा नदियों का संगम निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑलरेडी मैंने आपको ऊपर बताया था, भागीरथी और अलकनंदा जो है इसको हम लोग देवप्रयाग के नाम से जानते हैं, इनका संगम देवप्रयाग में। चलिए बाकी के बारे में आपको बताता हूँ, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया था रुद्रप्रयाग, तो रुद्रप्रयाग के लिए छोटा सा आपको याद रखना है अमरूद। अमरूद यानी देखिए एक कॉमन चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि अलकनंदा जो है वो चारों के चारों में आएगा। अलकनंदा यहाँ पर देखिए, अलकनंदा और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में। विष्णु प्रयाग की बात की तो विष्णु प्रयाग में आपका अलकनंदा के साथ, अलकनंदा के साथ धौली गंगा, ठीक है, धौली गंगा मिलता है, यहाँ पर भी अलकनंदा कॉमन है। कर्णप्रयाग की बात करें तो कर्णप्रयाग में भी आपका अलकनंदा के साथ ये आपका आ जाता है पिंडार नदी, ठीक है। तो ये देखिए अलकनंदा आपका सभी में कॉमन होगा, ये आपको याद रखना है। ऑप्शंस के अगर इस तरह से दे दें तो वहाँ पर आपको ये एलिमिनेट करने में भी काफ़ी हेल्प करेगा। अलकनंदा सभी में आता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा कि भागीरथी अलकनंदा देवप्रयाग में मिलता है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी एसेंचुरी बनाती है? अब मुझे नहीं लगता है कि इस प्रश्न के बारे में मुझे अब और डिटेल में बताना पड़ेगा। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि जो नदियाँ आपका अरब सागर में गिरता है वो एसेंचुरी बनाती है, जो नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरता है वो डेल्टा का निर्माण करती है। इस प्रश्न का राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स करके बताएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी एसेंचुरी बनाती है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर लिख करके आपको कमेंट्स करना है इस प्रश्न का राइट आंसर क्या, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आखिरी प्रश्न, जो कि एक छोटा सा प्रश्न मेरे पास और है। हिमालय पार से निकली नदियां कौन सी है, यानी हिमालय के पार से निकली नदियां कौन सी है, क्या होगा राइट आंसर? तो यहाँ पे कह सकते हैं ब्रह्मपुत्र भी आपका हिमालय पार, सतलज भी और सिंधु भी, ये तीनों के तीनों नदियाँ हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि हिमालय पार से निकलती है, ठीक है, यानी हिमालय के उस पार से निकलता है, ठीक है ना। जैसे मैंने आपको सतलज के बारे में बताया था, ब्रह्मपुत्र के बारे में बताया था, सिंधु के बारे में बताया था, तो ये हो गया इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी। हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषता क्या है? हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं? तो आपको पता है कि हिमालय की जो नदियां हैं वो बारहमासी होती है, यानी कि हर साल उसमें, यानी पूरे वर्ष, हर साल नहीं पूरे वर्ष उसमें पानी भरा रहता है, तो उसमें पानी लगातार बहता रहता है, कह सकते हैं पेरिनियल फ्लो होता है, यानी right answer will be option B. तो ये आपको ध्यान रखना है। हिमालय की नदियों की अगर हम बात करें तो कह सकते हैं उसमें गंगा, ब्रह्मपुत्र और भी बहुत सारी नदियाँ, लेकिन एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं कि गंगा और ब्रह्मपुत्र, आप दो नदियों को ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? अब मुझे ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि अरब सागर किधर है, बंगाल की खाड़ी किधर है, कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में यानी कि डेल्टा बनाती है, कौन सी नदी एक्सेंचुरी बनाती है, ये सभी चीज़ आपको पार्ट वन में बताई जा चुकी है। तो फिर से रिपीट करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, बस डायरेक्ट हम पॉइंट टू पॉइंट बात कर लेते हैं। तो अरब सागर में गिरती है, यहाँ पे कह सकते हैं कौन सी नदी है, तो ध्यान दीजिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, माही जो नदी है वो अरब सागर में गिरती है। अरब सागर यानी कि इधर गिरती है, ठीक है। माही के संबंध में कुछ पॉइंट्स बात कर लेते हैं, जैसे कि माही नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो ये मध्य प्रदेश के धार जिला के समीप विंध्याचल पर्वत से निकलती है, विंध्याचल पर्वत श्रेणी से निकलती है, याद रखेंगे।
राजस्थान की ये दूसरी बारहमासी नदी मानी जाती है, ये भी ध्यान रखना है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, ठीक है, कर्क रेखा को दो बार काटती है ये माही नदी। और इसकी सहायक नदियों की अगर हम बात करें तो कह सकते हैं सोम, अनस, पनाम, ये इसकी सहायक नदी है, ठीक है। और एक क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि जो कड़ादा बांध है, कणादा बांध गुजरात में पड़ता है, तो ये गुजरात में जो कणादा बांध है ये इसी नदी पर बना है, माही नदी पर ही बना है, इसको याद रखिएगा, राइट। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रायद्वीपीय भारत की कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत का मतलब दक्षिण भारत की बात की जाती है। प्रायद्वीपीय भारत की कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? पूर्व की ओर बहती है तो देखिए ताप्ती इधर बहता है पश्चिम की तरफ, नर्मदा भी पश्चिम की तरफ बहता है, लेकिन महानदी आपका पूर्व की तरफ बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है और जाकर के डेल्टा का निर्माण करती है, ठीक है। तो महानदी कहाँ से निकलता है ये आपको पहले वाली वीडियो में बताया गया था, छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा के समीप निकलता है, ये आपको याद रखना है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जोग प्रपात किस नदी से संबंधित है? जोग जलप्रपात का संबंध किस नदी से होता है? कर्नाटक में स्थित है, शरावती नदी पर यह बनाया गया, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तावा किसकी सहायक नदी है? तवा जो है वो किसकी सहायक नदी है? तो तवा जो होता है वो नर्मदा नदी की सहायक नदी है। अब बात यहाँ पे नर्मदा की की जा रही है तो थोड़ा सा पॉइंट तो बनता है इसके बारे में डिस्कस करना। जैसे कि नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो मैकाल पर्वत के अमरकंटक चोटी से ये निकलती है। इसकी लंबाई टोटल कितनी होती है, तो नर्मदा की कुल लंबाई अगर हम बात करें तो 1312 किलोमीटर लगभग रख सकते हैं। और ये अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय नदियों में सबसे लंबी नदी मानी जाती है, ये ध्यान रखना है, क्लियर। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि देखिए नर्मदा जो है वो वृंस घाटी से होकर के बहता है, वृंस घाटी कह सकते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, दो पहाड़ियों के बीच से होकर के बहता है। तो आपको जो पहाड़ वाला वीडियो बताया गया था इससे पहले, तो ये क्या करता है, नर्मदा नदी जो कि विंध्य और ये उस उत्तर में इसके विंध्य पड़ता है और इसके दक्षिण में सतपुड़ा पड़ता है, और इसी बीच से होकर के आपका ये नर्मदा नदी बहता है, तो इसलिए कहा जाता है कि ये भ्रंश घाटी से होकर के बहता है, ठीक है। कपिलधारा जो जलप्रपात है नर्मदा नदी पर ही स्थित है। साथ साथ इसकी सहायक नदियों में बात करें तो तवा आपने देख ही लिया, उसके साथ कोनार याद रख सकते हैं, कोनार, और अगर हम बात करें तो वरना कह सकते हैं, बरना याद रखिएगा, बरना भी इसकी सहायक नदी है। दूधी हो जाता है, शक्कर हो जाता है, और भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को अपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह की मज़ेदार कंटेंट हमेशा मिलती रहती है। अगला पॉइंट्स, नदियों द्वारा अपने किनारों पर प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जाना जाता है?
ध्यान समझिएगा, नदियों द्वारा अपने किनारों पर प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हम लोग लेविस या फिर तटबंध कहते हैं। ऑप्शन बी लेविस या फिर तटबंध कहा जाता है। निम्नांकित में से प्लाया झील का उदाहरण है। जो लोग हमारे पेड कोर्सेज में जुड़े हुए हैं उनको आज ही ये नोट्स दिया गया था। झीलों के जो अलग-अलग प्रकार होते हैं उनके बारे में नोट्स प्रोवाइड कराया जा चुका है, तो आप उसको पढ़ लीजिएगा, क्लियर आपको समझ में आ जाएगा। देखिए प्लाया झील क्या होता है, मैं आपको छोटा सा पॉइंट बताता हूँ। प्लाया झील को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, जैसे वायु निर्मित झील कह सकते हैं। हवा द्वारा सतह की मिट्टी को उड़ाकर ले जाने से ऐसी झीलें का निर्माण होता है। जैसे हम कह सकते हैं आ, सांबर झील हो गया, डिंडवाना झील हो गया, पंचभद्रा झील हो गया, ये इसके प्रमुख उदाहरण है। तो डिंडवाना यहाँ पे इसके बारे में राइट आंसर हो जाएगा, राइट। तो ये सभी पॉइंट्स आपको याद रखना है। चलिए अगला पॉइंट्स क्या है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो कहा जाता है। C will be a right answer, right. देखिए जो ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र नदी का जो बेसिन है, ब्रह्मपुत्र बेसिन कह सकते हैं, बेसिकली चार राज्यों में बह, सॉरी चार देशों में बहता है, राज्यों में नहीं, जैसे चीन, भारत, भूटान, बांग्लादेश, ये चार देशों में इसके बेसिन पाए जाते हैं, यानी कि ब्रह्मपुत्र की बेसिन है, नदियाँ बहती हैं, क्लियर। और इसे सांगपो और एक और नाम से कह सकते हैं यरलुंग जांगपो भी कहा जाता है, सांगपो या फिर यरलुंग जांगपो भी कह सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग के नाम से जाना जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में दिहांग, जबकि असम में ब्रह्मपुत्र कहते हैं, बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जाना जाता है, ये भी याद रखना है, राइट। अगला पॉइंट, निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो चारों पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए। कह सकते हैं पुलिकट, चिल्का और कोलेरू जो झील है पूर्वी तट पर स्थित है, ये बिल्कुल सही है। बारालाचा, शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में पड़ता है और साथ ही साथ रोहतांग दर्रा भी इसी में है। कुल्लू घाटी पहले आप पहले वाली वीडियो में बताया गया था पर्वत से संबंधित, तो कुल्लू घाटी धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणियों के बीच पाया जाता है, तो ये तीनों पॉइंट सही है। लेकिन कंचनजंगा काराकोरम पर्वत में ये गलत है, क्योंकि कंचनजंगा कह सकते हैं हिमालय, जो नेपाल हिमालय उसके अंतर्गत पड़ता है और ये हमारा सिक्किम में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे जो कि गलत है। कंचनजंगा के संबंध में कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताता हूँ, देखिए ध्यान दीजिएगा। कंचनजंगा जो कि सिक्किम में पड़ता है और हम कह सकते हैं कि भारत की जो कि सबसे ऊंची चोटी भी मानी जाती है कंचनजंगा, नेपाल, नेपाल हिमालय में और ये सिक्किम में पड़ता है, ठीक है। नेपाल में इसको किस नाम से जानते हैं, यानी कंचनजंगा को नेपाली में किस नाम से जाना जाता है, तो कुंभकर्ण लंगूर कहलाता है, कुंभकर्ण लंगूर कहा जाता है। शायद ये आप पहली बार सुन रहे होंगे, तो बस ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट्स क्या है, निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है, बताइए कौन सा कथन असत्य है। चारों पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि गलत क्या होगा।
तो यहाँ पे अगर हम चारों पॉइंट्स को अच्छे से ध्यान देंगे तो ऑप्शन डी हमारा गलत होगा, क्योंकि कावेरी नदी को दक्षिण गंगा नहीं, कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। दक्षिण भारत की गंगा, दक्षिणी गंगा के रूप में हम लोग गोदावरी को जानते हैं। ये पॉइंट्स यहाँ पे गलत हो जाएगा। बाकी पॉइंट्स के बारे में आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, लेकिन यहाँ पे आपको बता दूँ कि सोन नदी अध्यारोपित प्रवाह प्रणाली का उदाहरण है। इसका मतलब क्या हुआ, तो स्क्रीन पे आपको पिक्चर दिख रहा होगा, आप वहाँ पे पढ़ करके भी अच्छे तरीके से समझ जाएंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। इसके अंतर्गत जैसे सोन नदी यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसके अंतर्गत और भी उदाहरण आते हैं, चंबल, सोन, दामोदर, नर्मदा, ताप्ती, गोदावरी, कृष्णा, ये सभी अध्यारोपित अपवाह प्रतिरूप के उदाहरण माने जाते हैं, राइट। चलिए गोदावरी, यहाँ पे जो पॉइंट है आप इसको याद रखिएगा। जैसे ये पॉइंट, गोदावरी जो नदी है वो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी मानी जाती है, ये याद रखना है, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी मानी जाती है। अगला पॉइंट, निम्नांकित में से समूह की नदियों बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है। बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती हैं तो कर्मनासा, गंडक और Ghaghara, C will be a right answer. चलिए अगला पॉइंट, निम्न में से कौन सा एक लैंगून झील नहीं है? तो मैंने आपको जैसे कि बताया कि पेड कोर्सेज में आपको आज ही दिया गया था, पेड कोर्सेज में आज ही आपको नोट्स प्रोवाइड गया था, लैंगून झील किसे कहते हैं, प्लाया झील किसे कहते हैं, अलग अलग प्रकार के जो प्राकृतिक रूप से निर्मित झीलें होती हैं उनके बारे में आपको बताया गया है। तो यहाँ पे कौन सा लैंगून झील नहीं है, तो पेरियार झील को कह सकते हैं लैंगून झील नहीं है, C will be right answer, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व दिशा में यानी पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम क्या है? अगर आपने हमारे कल की कम्युनिटी पोस्ट की पोस्ट आपने देखा होगा तो उसमें मैंने आपको एक नोट्स दिया था जो कि प्रायद्वीपीय भारत के नदियों का क्रम बताया गया था, ट्रिक के माध्यम से मैंने आपको बताने की कोशिश की थी, नोट्स ही था, और वो नोट्स मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखाने की कोशिश करूँगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो उसमें आपको क्लियरली ये बताया गया कि जो उत्तर से दक्षिण की तरफ बहने वाली नदी है तो सबसे उत्तर में हम रख सकते हैं स्वर्ण रेखा नदी को, जो कि सबसे उत्तर में होगा। उसके बाद हम प्रायद्वीपीय नदियों के क्रम में बात करें तो आपको बताया गया था नोट्स में उत्तर से दक्षिण के क्रम ट्रिक क्या था, मांगो कृष्णा पेन का बैग, ये आपको ट्रिक बताया गया था, मांगो कृष्णा पेन का बैग। तो मांगो का मतलब महानदी गोदावरी, मांगो कृष्णा कृष्णा हो गया, पेन का बैग, पेन का मतलब पेनार, का मतलब कावेरी और बैग मतलब बैगई। तो बस ये देखिए क्रम आपका बिल्कुल सही है, इसीलिए मैंने आपको वो ट्रिक बताया था कि आप उस ट्रिक के माध्यम से याद रख पाएंगे कि उत्तर से दक्षिण की तरफ प्रायद्वीपीय नदियों का बहने का क्रम क्या है। क्लियर? तो उस ट्रिक को याद रखिएगा। साथ ही साथ आपको एक और ट्रिक दिख रहा होगा लंबाई के अकॉर्डिंग, उसको भी याद रखिएगा। एक्चुअली वहाँ पे ट्रिक आपको बताएगा वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको याद रखना है। चलिए अगला पॉइंट, निम्नलिखित नदियों में सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन किया, परिवर्तन किया। तो नदी पथ परिवर्तन करने के कारण ही इसको बिहार का शोक कहा जाता है, हमेशा बाढ़ आते रहता है कोसी नदी, ठीक है, बिहार का शोक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर।
अगला पॉइंट कि गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है, तो गंगा की एकमात्र सहायक नदी जो कि इसका उद्गम मैदान से होता है और वो है गोमती नदी। गोमती नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो पीलीभीत झील में, ठीक है, पीलीभीत सॉरी झील नहीं, पीलीभीत जिले, उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में जो फुलहर झील है वहीं से ये गोमती नदी निकलता है जो कि गंगा की सहायक नदी है, राइट। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि इसी तरह की आपको हमेशा वीडियो देखने को मिलती रहे। अगला पॉइंट्स क्या है, निम्न नदियों में से किसका सर्वाधिक बड़ा जलग्रहण क्षेत्र है? सर्वाधिक बड़ा जलग्रहण क्षेत्र तो यहाँ पे कह सकते हैं गोदावरी नदी, क्योंकि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी भी है, तो गोदावरी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। भारत में निम्न झरनों में सर्वाधिक ऊंचाई वाला झरना कौन सा है? सर्वाधिक ऊंचाई वाला झरना कौन सा है? तो देखिए यहाँ पे जोग भी दिया गया और कुचिकल झरना भी दिया गया, तो यहाँ पे राइट आंसर हम किसे टिक करेंगे? ऑप्शन डी को, कुचिकल झरना। यहाँ पे देख सकते हैं इसके बारे में कुछ पॉइंट्स मैंने लिख रखा है। भारत का सर्वाधिक सीधा गिरने वाला झरना जो कि जोग है, इसकी ऊंचाई दो सौ तिरपन मीटर है। भारत का सर्वाधिक ऊंचा झरना कौन सा है? कुचिकल झरना। तो ये आपको याद रखना है, कुचिकल झरना दोनों कर्नाटक में ही है, ये भी आपका कर्नाटक में, ये भी आपका कर्नाटक में, राइट। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट वन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, सहायक नदी और मुख्य नदी। तो देखिए मुख्य नदी ये है और इसकी सहायक नदी क्या ये है? नर्मदा की सहायक नदी चंबल होता है? बिल्कुल नहीं। यमुना की सहायक नदी सोन होता है? बिल्कुल नहीं। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी मानस होता है? बिल्कुल सही, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे कह सकते हैं केवल और केवल तीन सही है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला पॉइंट, भारत के किस राज्य में फुल्लर झील स्थित है? तो जस्ट अभी आपको बताया गया था कि गंगा की कौन सी सहायक नदी है जो कि एक मैदान से निकलती है, उसका उद्गम मैदान से होता है, तो पीलीभीत झील में स्थित फुल्लर झील, यानी कि उत्तर प्रदेश में आपका पड़ता है फुल्लर झील। तो ये आपको याद रखना है, right answer will be option C. Clear. अगला पॉइंट्स नेक्स्ट क्या बनता है, भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है और ये हो जाता है आपका चित्रकूट जलप्रपात। तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे, चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ में स्थित है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए आखिरी क्वेश्चन ये बनता है, दामोदर किसकी, सॉरी दामोदर जो है जिसकी सहायक नदी निम्न में से कौन सी है? दामोदर नदी को हम लोग बंगाल के शोक के रूप में भी जानते हैं और इसकी सहायक नदी में यहाँ पे कह सकते हैं हुगली, ऑप्शन बी। कलकत्ता आपका हुगली नदी के किनारे ही अवस्थित है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स इससे पहले आपको बताया गया था अपवाह तंत्र के पार्ट टू के बारे में और उसमें हम लोगों ने देखा था नदी और सहायक नदी से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। आज हम बात करने वाले अपवाह तंत्र के नदी और झील से संबंधित जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और NCERT बेस्ड पे सारे क्वेश्चंस है, तो आने वाले हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, हगरी सहायक नदी है।
हगरी जो है वो किसकी सहायक नदी है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तुंगभद्रा। अगर हम बात करें तुंगभद्रा तो तुंगभद्रा खुद एक सहायक नदी है कृष्णा नदी की, ये आपको पता होगा। अगर हम बात करें यहाँ पे हगरी नदी के बारे में तो ये पश्चिमी घाट से निकल कर के कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से प्रवाहित होते हुए जाकर के तुंगभद्रा नदी में मिल जाता है। इसे हम एक और नाम से भी जानते हैं, वेदावती नाम से भी कहा जाता है, यानी जो हगरी नदी है इसको हम लोग वेदावती नाम से भी जानते हैं, इसको भी आप याद रखेंगे। सेकेंड क्वेश्चन क्या है कि किशन गंगा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? किशन गंगा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए झेलम, राइट। झेलम की सहायक नदी है, ये आपको बताया गया, तो इसको भी याद रखेंगे। झेलम खुद भी एक सहायक नदी है सिंधु नदी की, ये आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए झील और अवस्थिति के साथ यहाँ पे मैच करना है। लोनार झील कहाँ पे पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। नक्की झील गुजरात बिल्कुल सही है। कोलेरू झील की बात करें तो आंध्र प्रदेश होगा और पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के सीमा पर अवस्थित है, तो ये पॉइंट भी गलत है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि नक्की झील गुजरात में, राइट। अगला पॉइंट, इन पश्चिमी वाहिनी नदियों में से कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है या फिर हम इसको कह सकते हैं फ्रेंड्स की भ्रंश घाटी से होकर के बहती है। तो इससे पहले आपको बहुत बार ये बताया जा चुका है कि जो नर्मदा है, नर्मदा के उत्तर में विंध्य पर्वत और दक्षिण में सतपुड़ा और इसके बीच से नर्मदा नदी बहती है, राइट। तो ये आपको याद रखना है, ऑप्शन हम बी को यहाँ पे टिक करेंगे। चलिए अगला पॉइंट्स क्या है? नेक्स्ट प्रश्न है कि किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? किस नदी का उद्गम जो स्थल है वो भारत में नहीं है? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑप्शन डी सतलज नदी। इससे पहले भी आपको बताया जा चुका था कि जो सतलज नदी होता है ये कहाँ से निकलता है, तो कह सकते हैं मानसरोवर झील के पास से निकलता है, इसको याद रखना है, ठीक है। एक बार आपको बताता हूँ, मानसरोवर झील के पास जो राकस ताल है वहाँ से ये निकलता है, इसको याद रखना है, राइट। और यहाँ पे ब्यास नदी के बारे में बताऊँ तो ब्यास नदी जो आपका रोहतांग दर्रे से और चिनाब नदी का संबंध का हम बात करें तो चिनाब नदी कह सकते हैं सिंधु की एक विशालतम सहायक नदी है जो कि हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा कहलाती है। इसको याद रखिएगा, चंद्रभागा के नाम से हिमाचल प्रदेश में जानी जाती है। और यह नदी जो है लाहौल में बड़ालाचा दर्रा के दोनों ओर चंद्र और भा, भागा कह सकते हैं, चंद्र और भागा नामक दो नदियों के रूप में बहती है, तो इसको याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए, थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आपको इस तरह की रोज़ाना वीडियो मिलती रहे। निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? किसका उद्गम भारत में नहीं है? तो जस्ट अभी हम लोगों ने बात किया कि सतलज जो नदी है इसका उद्गम भारत में नहीं होता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ई। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? गंगा नदी उदाहरण है। गंगा नदी किसका उदाहरण है? तो इसके पहले आपको बताया गया था कि ब्रह्मपुत्र भी आपका एक इसी का उदाहरण होता है, पूर्ववर्ती, जो कि अपवाद, ठीक है, पूर्ववर्ती अपवाह ऑप्शन ई। आगे बढ़ते हैं, सूची वन को सूची दो के साथ मैच करना है। एक तरफ संगम, सॉरी एक तरफ स्थल है और दूसरी तरफ इसका नदियों का संगम। तो इसके बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से हमने आपको बताया था। रुद्रप्रयाग में कौन से दो नदियों का संगम होता है, तो एक चीज़ आपको ये नोटिस करना था कि अलकनंदा सभी में कॉमन होता है, ये तो आपको याद रखना है, राइट। तो रुद्रप्रयाग में अलकनंदा के साथ साथ कह सकते हैं मंदाकिनी नदी, यानी हम लोगों ने इसको याद कैसे किया था, अमरूद करके, राइट। अमरूद मैंने आपको याद कराया था, देख सकते हैं अलकनंदा मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में मिलता है। तो ए का दो के साथ कहाँ पे मिल रहा है, एक ही ऑप्शन से, इसलिए हम राइट आंसर बी को टिक कर सकते हैं। बाकी को भी याद रख लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, अगर हम यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पे देखिए नंद प्रयाग जो है अलकनंदा और नंदाकिनी मिलता है। कर्ण प्रयाग की बात करें तो अलकनंदा के साथ यहाँ पे पिंडार होता है, यानी कि तीन का तीन के साथ मैच होगा। देवप्रयाग अक्सर पूछा जाता है, देवप्रयाग, भागीरथी और अलकनंदा, तो कुल मिलाकर right answer option B. Next one, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर के प्रवाहित होती है? तो नर्मदा हो सकता है या फिर ताप्ती हो सकता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी दिया गया, ताप्ती। अगर हम बात करें कि ताप्ती नदी या फिर तापी नदी कहाँ से निकलता है, तो हम लोगों ने पहले भी बहुत बार इसके बारे में डिस्कस किया कि मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में मुल्ताई नामक स्थान पर ये सतपुड़ा पर्वत से निकलता है, राइट। अगला पॉइंट्स, हुंडरू प्रपात निर्मित है। हुंडरू जो जलप्रपात है किस नदी पर निर्मित है? तो सुवर्ण रेखा, ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे, सुवर्ण रेखा नदी पर स्थित है। त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? सबसे पहले बात करते हैं कि त्रिवेणी नहर कहाँ पर स्थित है, किस स्टेट में पड़ता है। तो ध्यान रखना है कि जो त्रिवेणी नहर है ये बिहार के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में चंपारण जिले में सिंचाई करने के लिए काफ़ी ये जो कि कह सकते हैं उपयुक्त मानी जाती है। और ये इसमें जो पानी आता है वो गंडक नदी से पानी आता है। C will be right answer, Gandak. निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए कह सकते हैं वेम्बानद केरल में बिल्कुल सही। लोकटक झील की बात करें तो ये हम कह सकते हैं पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और ये मणिपुर में पड़ता है, ना कि मेघालय में। तो राइट आंसर हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे जो कि गलत है। डल झील कश्मीर और पुलिकट झील आंध्र प्रदेश तमिलनाडु के सीमा पर, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन बी यहाँ पे गलत होगा। यमुना नदी का उद्गम कहाँ स्थित है? यमुना नदी का उद्गम स्थान क्या है? तो बंदरपूंछ यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, बंदरपूंछ। अब मैं आपको बता दूं कि जो बंदरपूंछ पड़ता है ये कहाँ पे पड़ता है, तो इसको याद रखना है कि ये उत्तराखंड में पड़ता है। यमुना नदी का उद्गम क्षेत्र जो है बंदरपूंछ के पश्चिमी यमुनोत्री कह सकते हैं, यमुनोत्री हिमनद से निकलता है, तो इसे याद रखिएगा बंदरपूंछ। संकोश नदी किसके बीच सीमा बनाती है? संकोश नदी किनके बीच सीमा बनाती है?
तो right answer option B, Assam और अरुणाचल प्रदेश के बीच ये सीमा बनाती है। B will be right answer. Next one, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? बताइए कि कौन सा युग्म सही तरीके से सुमेलित किया जाएगा। तो कपिल धारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर है, गलत हो गया। जोग प्रपात शरावती नदी पर, ये सही है, इसको महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं। शिव समुद्रम प्रपात कावेरी नदी पर, ये भी सही है। यानी दो और तीन यहाँ पे राइट है, इसलिए ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? साझेदारी वाली झील है, अगर आपने ऊपर में ध्यान दिया होगा तो हम इन सभी नामों में एक नाम आपने कॉमन देखा होगा, पुलिकट झील। पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच जो कि सीमा पे है, तो कह सकते हैं कि एक साझेदारी वाली झील है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए, तो बराक है, लोहित है और सुबनसिरी। तो कौन सी नदी जो है अरुणाचल प्रदेश से होकर के बहती है? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश से लोहित बहता है, सुबनसिरी बहता है, बराक नहीं बहता। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? केवल और केवल दो और तीन। तो right answer will be option B, दो और तीन, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के निम्न जलप्रपातों में कौन गोवा में स्थित है? गोवा में कौन स्थित है? तो कह सकते हैं दूध सागर जो प्रपात है वो गोवा में स्थित है, ऑप्शन बी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। यहाँ पे अक्सर ये दो पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा नोआखलिकाई जो प्रपात है ये मेघालय में पड़ता है और ये भी आपका लैंगसियांग जो प्रपात है ये भी आपका मेघालय में पड़ता है, राइट। चलिए अगला पॉइंट्स, भारत की निम्न झीलों में से कौन असम में अवस्थित है? कौन असम में अवस्थित है? चपनाला जो झील है वो असम में पड़ता है, इसको याद रखना है। चपनाला झील असम में, राइट आंसर हो जाएगा option D. Next one, Bharat की निम्न झीलों में से कौन जम्मू और कश्मीर में अवस्थित है? तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सी जो झील है वो जम्मू कश्मीर में अवस्थित है? तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो फुल्लर झील है ये कह सकते हैं यूपी में आपका पड़ता है। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश तो आपने भी देख ही लिया था। अचार झील का संबंध जम्मू कश्मीर से होगा, अचार झील जम्मू कश्मीर के श्रीनगर कह सकते हैं। हमसर जो झील होता है ये आपका गुजरात में पड़ता है, इसको भी याद रखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है, राइट। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, दोस्तों के पास शेयर भी किया होगा, अपने दोस्तों के पास कम से कम पाँच दोस्तों के पास तो ज़रूर शेयर करें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह की कंटेंट हमेशा मिलती रहती है। सूची वन को सूची दो के साथ मैच करना है, एक तरफ झील दी गई है, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति है। चलिए मैच करते हैं। अष्टमुदी झील तो पता ही होगा आपको, ये केरल में पड़ता है, यानी ए का दो के साथ अष्टमुदी झील केरल, तो ए का दो के साथ कहाँ पे मिल रहा है? सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है।
मैच करते हैं। पुलिकट झील यहाँ पे कह सकते हैं कि या तो आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु, दोनों में से कोई भी हो सकता है, सीमा पर पड़ता है, तो यहाँ पे बी का तीन के साथ, तो देख सकते हैं बिल्कुल सही तरीके से मैच कर रहा है। रूपकुंडल ये अरुणाचल सॉरी उत्तराखंड में पड़ता है और सूरजकुंड हरियाणा में पड़ता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्न नहरों में से किसे दामोदर नदी से निकाला गया? तो दामोदर नदी से किसे निकाला गया? एडन नहर, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। दूध गंगा नदी निम्न में से किसमें अवस्थित है? दूध गंगा नदी किसमें अवस्थित है? तो इसे हम ध्यान रख सकते हैं, दूध गंगा नदी हमारा पड़ता है Jammu Kashmir, option A will be right answer, Jammu Kashmir. Next question की निम्नलिखित में से कुचिकल जलप्रपात का सही ऊंचाई क्या है? कुचिकल जलप्रपात कर्नाटक में पड़ता है और हम ये कह सकते हैं कि भारत का सबसे ऊंचा जो कि जलप्रपात भी है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, 455 मीटर, कुचिकल 455। कि निम्नलिखित में से किसको रहस्यमयी झील कहा जाता है? तो रहस्यमयी झील के रूप में हम किसे जानते हैं? रूपकुंड झील। रूपकुंड झील कहाँ पे पड़ता है ये भी पूछा जा सकता है, ये उत्तराखंड में पड़ता है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है? भारत की निम्नलिखित नदियों में से किसे जैविक मरुस्थल कहते हैं? जैविक मरुस्थल किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दामोदर नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा और एकदम वीवीआई प्रश्न है, इसको याद रखना है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेतवा नदी मिलती है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि बेतवा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो बेतवा जो है वो यमुना की सहायक नदी है, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यमुना की सहायक नदी है। मुंबई की मीठी नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? मुंबई की मीठी नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी कि विहार झील से निकलता है। और अगर आपसे पूछ ले कि मुंबई किस द्वीप पर अवस्थित है तो क्या कहेंगे? सालसेट द्वीप, ठीक है, सालसेट कह सकते हैं, सालसेट द्वीप। निम्न नदियों पर विचार करना है, यहाँ पे चार नदी दी गई, कौन सी गोदावरी की सहायक नदी है? तो गोदावरी की सहायक नदी यहाँ पे देखिए, मूसी कृष्णा की सहायक नदी है, इंद्रावती गोदावरी की हो गया, प्राणहिता भी गोदावरी की और वर्धा भी गोदावरी की, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन हम यहाँ पे किसे टिक करेंगे? बी, दो तीन चार, ऑप्शन बी राइट आंसर है। गोदावरी नदी की बात की जा रही है तो गोदावरी नदी पश्चिमी घाट के नासिक में त्र्यंबक गांव से निकलता है, ऑलरेडी आपको बताया जा चुका है। इसे दक्षिण गंगा या फिर हम इसे बृहद गंगा के नाम से जानते हैं। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी मानी जाती है, इसे भी याद रखिएगा, या फिर इसको प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कह सकते हैं। तो कुल मिलाकर करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला पॉइंट्स देखिए क्या है, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? इसके बाद एक प्रश्न है जो कि मैं आपसे पूछने वाला हूँ, तो उसका राइट आंसर बताइएगा। फिलहाल आप बताइए कि कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? तो क्या होगा इस प्रश्न का राइट आंसर? कह सकते हैं कि उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है, right answer will be option B, Mahanadi, right. Mahanadi delta अपन कहाँ बनाती है? उड़ीसा में कह सकते हैं।
चलिए लास्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए, और बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे मैं आपसे कहूँगा फ्रेंड्स कि ए बी सी तीनों को अगर आप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके बताएंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, आपके कमेंट्स को कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसी तरह से बताएंगे। क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है? ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए अगर हम वहाँ पे बात करें दिबांग, कमेंग और लोहित, तो ये तीनों की तीनों नदियाँ ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हैं, राइट। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, एक दो तीन। अब यहाँ पे अगर हम ब्रह्मपुत्र की बात करें तो ऑलरेडी हम लोगों ने कई बार इसके बारे में डिस्कस कर लिया कि ब्रह्मपुत्र एक पूर्वानुवर्ती अपवाह प्रतिरूप है कह सकते हैं। इसके अंतर्गत और भी आते हैं जैसे कि पूर्व पूर्वानुवर्ती जो अपवाह तंत्र होते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका था कि क्या होता है। इसके अंतर्गत हम सिंधु, सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र आदि नदियों को रख सकते हैं। और इसकी सहायक नदी की बात करें यानी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों की बात करें तो उसमें आपको ध्यान रखना है, जैसे हो गया आपका ये मानस हो जाता है, तिपकई होता है, संकोश हो गया, तीस्ता हो गया, ये कुछ फेमस नदियाँ हैं जो एग्जाम्स में अक्सर देखने को मिलता रहता है, राइट। अगर हम यहाँ पे बात करें ब्रह्मपुत्र की कितने देशों में इसका ब्रह्मपुत्र बेसिन है, कितने देशों में ये बहती है, तो चार देशों में ये याद रखना है। और वो चार देश कह सकते हैं चाइना हो गया, भारत हो गया, भूटान, बांग्लादेश, ये चार देश आपको याद रखने हैं। इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया गया था कि ब्रह्मपुत्र को हम लोग अरुणाचल में दिहांग के नाम से जानते हैं और असम में ब्रह्मपुत्र ही कहा जाता है, जबकि बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जाना जाता है, राइट। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ पे होता है। आज लास्ट पार्ट है तो अच्छे तरीके से सब चीज़ क्लियरली समझ लेते हैं। तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है मानसरोवर झील के निकट आंगसी ग्लेशियर कह सकते हैं, या फिर हम इसे एक हिमनद के नाम से जान सकते हैं, जैसे उस हिमनद का नाम अक्सर आपको यही हिमनद देखने को मिलता है, चेमा युंग डुंग, राइट। एक बार ध्यान से सुनिएगा, चेमा युंग डुंग हिमनद से ये निकलते हैं, या फिर यांगसी ग्लेशियर कह सकते हैं, तो इसको ध्यान रखना है। और ये एक प्रकार का गंगा की कह सकते हैं सहायक नदियाँ हैं। गंगा में जितनी भी सहायक नदियाँ मिलती हैं उनमें सबसे बड़ी सहायक नदी यही है, सबसे बड़ी नदी यही मानी जाती है ब्रह्मपुत्र, राइट। तो आई होप कि फ्रेंड्स ब्रह्मपुत्र से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। जो भी एग्जाम्स ओरिएंटेड पॉइंट्स पूछे जाते हैं वो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है। मोस्टली रिपीटेड प्रश्न होता है ये, भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है। तो यहाँ पे कह सकते हैं धुआंधार जलप्रपात, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। अब बात करते हैं कि ये कहाँ पे पड़ता है, तो इसको याद रखते हैं कि भेड़ाघाट मध्य प्रदेश में जबलपुर जिले में पड़ता है आपका ये धुआंधार जलप्रपात। देखिए इसका नाम धुआंधार क्यों पड़ता है, धुआं यानी कि धुआं, नाम से क्लियर हो रहा है धुआं। देखिए नर्मदा की धारा जो धारा है वो ये करीब पचास फीट ऊपर से गिरती है और जिस कारण से क्या होता है कि सफ़ेद धुएं के समान ऊपर उठता है, इसी वजह से इसको धुआंधार कहा जाता है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। अगर पूछ ले कि भेड़ाघाट किस नदी पर है तो नर्मदा नदी पर, किस जिले में है, मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बर्फ से ढकी झील घेपन स्थित है। जो घेपन झील है वो कहाँ पर स्थित है? घेपन झील का संबंध कहाँ पे होगा? Option B Himachal Pradesh. Option हम बी को टिक करेंगे, हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? निम्नलिखित में से कौन से जलप्रपात नदी जो है युग में सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन गलत तरीके से मैच किया गया, सही नहीं है। तो हुंडरू जो जलप्रपात है स्वर्ण रेखा पर है, बिल्कुल सही। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी आप देख रहे हैं चारों के चारों ये झारखंड में ही आपका पड़ता है। जोनाहा की बात करें तो ये आपका राहु बिल्कुल सही है, ये इसमें कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि कहाँ पे पड़ता है तो ये आपका रांची कह सकते हैं, ठीक है, रांची में याद रखिएगा। दसम की बात करें, दसम जलप्रपात, तो ये कांची झील पर स्थित है। और मैं आपको बता दूं कि कांची जो झील है स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है। यहाँ पे जो गलत किया गया लोध, ठीक है, लोध जो जलप्रपात है वो झारखंड में स्थित है, बुरहा नदी पर बना हुआ है, ना कि बराकर नदी पर। तो ये पॉइंट्स यहाँ पे गलत है, ऑप्शन हम डी को टिक कर सकते हैं। अगला पॉइंट्स देखिए, नेक्स्ट प्रश्न है कि तेल नदी निम्नलिखित नदियों में से किसकी सहायक नदी है? तेल नदी, क्या होगा राइट आंसर? तो उम्मीद करते हैं कि आपने राइट आंसर ऑप्शन सी को गेस किया होगा, महानदी बिल्कुल सही आंसर है, राइट। अब मैं आपको बता दूं कि जो तेल नदी है वो महानदी की सहायक नदी तो है, लेकिन उड़ीसा और छत्तीसगढ़ राज्यों में ये बहने वाली एक नदी है जिसकी लंबाई की बात करें तो तकरीबन दो सौ छियानवे किलोमीटर की लंबाई के साथ ये बहता है। और इसका जो अधिकांश भाग होता है, यानी कि तेल नदी का अधिकांश भाग इन दो राज्यों में अधिकतर ये आपका उड़ीसा में ही ज़्यादा इसका लंबाई है, अधिकतर जो अधिकांश भाग है इसका उड़ीसा में। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह की रोज़ाना नई वीडियोज़ मिलती रहती है। अगला पॉइंट्स, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करती है? कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करती है? तो यहाँ पे कह सकते हैं कैमूर, कैमूर श्रेणी, ऑप्शन हम बी को टिक कर सकते हैं। अगला पॉइंट्स क्या है? सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करना है। तो चलिए मैच करके देखते हैं कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। एक तरफ उनका उद्गम क्षेत्र है, दूसरी तरफ नदियाँ दी गई हैं। तो इससे पहले आपको सारी चीज़ बताई गई थी कि कावेरी नदी कहाँ से निकलता है, झेलम कहाँ से, कृष्णा, स्वर्ण रेखा, ये सभी बताई गई है। तो आप पहले वाली वीडियो को देखिए। तो यहाँ पे देखिए जो कावेरी नदी है वो कह सकते हैं पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलता है, बिल्कुल सही। झेलम की अगर हम बात करें तो ये एक प्रकार का वेरीनाग सोता से निकलता है, ये बिल्कुल सही है। कृष्णा बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा ये रिपीट होते रहता है कृष्णा के बारे में। तो कृष्णा महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलता है, जबकि स्वर्ण रेखा की बात करें तो ये छोटा नागपुर के पठार से निकलता है। तो यहाँ पे चारों के चारों मिलान बिल्कुल सही तरीके से किया गया, तो हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे, एक दो तीन चार बिल्कुल सही तरीके से मैच करता है, राइट। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि कयाल क्या है, बताइए। कयाल जो होता है वो क्या होता है?
जो केरल में स्थित झील है, केरल के स्थित झीलों को, यानी कि केरल में जो लैंगुन झील है उनको हम लोग कयाल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केरल के लैंगुन झील को कयाल के नाम से जाना जाता है, जिसके अंतर्गत हम अष्टमुदी झील को रख सकते हैं, बेम्बानाड झील को रख सकते हैं। ये केरल की कुछ प्रमुख लैंगुन झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? ध्यान दीजिएगा, नहीं निकलती। तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, जो तापी है वो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। तो कहाँ से निकलता है इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो तापी नदी है वो कह सकते हैं मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में मुल्ताई नामक स्थान से निकलता है, जो कि सतपुड़ा श्रेणी से निकलता है। इसके पहले भी हम लोगों ने वीडियो में डिस्कस किया हुआ था। अब बात करते हैं कि इसका मुहाना कहाँ पे, तो ये नदियाँ सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में जाकर के मिलती है। सबसे इंपॉर्टेंट कि इसकी जो सहायक नदी वो कौन है, तो इसकी सहायक नदी का नाम हम लोग पूर्णा याद रख सकते हैं। पूर्णा सबसे प्रमुख इसकी सहायक नदी है, राइट। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला पॉइंट देखिए, नेक्स्ट वन है कि चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है? बताइए, चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से किस नदी के ऊपरी मार्ग में मीठा जल परंतु निचले भाग में खारे जल का प्रवाह मिलता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा लूनी नदी। लूनी नदी कहाँ से बहता है ये आपको पता होगा। लूनी नदी हम कह सकते हैं फ्रेंड्स कि ये आपका मध्य प्रदेश में अमझोरा के जो मेहत झील है वहाँ से निकलता है, इसको याद रखना है। और ये जाकर के आपका फ्रेंड्स कच्छ के रण में मिल जाता है, ये कहीं गिरता नहीं है, कच्छ के रण में ही लुप्त हो जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। अगला पॉइंट्स, मोरीबंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उप विभाग है? मोरीबंद डेल्टा। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में यानी इस टोटल सीरीज में आपको ऐसे क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं जो एग्जाम्स में बिल्कुल पूछे जाते हैं और सारे क्वेश्चंस NCERT बेस्ड पे हैं। तो आपके लिए एक अच्छा ये भी होगा कि आपके पास अच्छी कलेक्शन हो जाएगी एग्जाम्स के टाइम पे, बस आपको वीडियो को रिवीजन्स कर लेना है, सब चीज़ क्लियर होगा। तो देखिए यहाँ पे मोरीबंद डेल्टा की बात करें तो ये यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हमारा बंगाल डेल्टा, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। तो इसको याद रखिएगा। बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? सबसे पहले बात करते हैं कि जो गंगा नदी है वो बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है, तो ये बक्सर के चौसा में प्रवेश करता है, ये आपको याद रखना है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जब गंगा बिहार को छोड़ती है वो कहाँ पे छोड़ती है, तो ये कटिहार ज़िले में बाहर निकलता है, यानी कि गंगा कटिहार ज़िले में बिहार को छोड़ देता है, ये भी याद रखिएगा। तो फिलहाल यहाँ पे हम कह सकते हैं सबसे जो लंबी है वो आपका पटना होगा, सबसे लंबा पटना तक, यानी कि बिहार के किस ज़िले में गंगा नदी सबसे लंबी है, तो पटना ज़िले में। सी को टिक करेंगे, राइट आंसर होगा। अगला पॉइंट कि बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित झीलों की संख्या कितनी है?
तो झीलों की संख्या कितनी है? तो हम ये कह सकते हैं टोटल बारह झीलें, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, बारह झीलें स्थित है। नेक्स्ट वन देखिए, सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पे मैच करिए और बताइए कि राइट आंसर क्या होगा, किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। एक तरफ झील, दूसरी तरफ राज्य। तो साला झील की बात करें तो ये हमारा अरुणाचल प्रदेश में पड़ेगा साला झील। बड़खल झील की बात करें तो ये हरियाणा में है। लोकटक झील जो कि आपको पता ही होगा इसके बारे में, पूर्वोत्तर भारत की सबसे ये बड़ी मीठे पानी की झील मानी जाती है। और यहाँ पे कह सकते हैं कोलीवेली जो झील है वो तमिलनाडु में स्थित है। तो ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको याद रखना है, राइट। तो यहाँ पे कह सकते हैं सभी के सभी मिलान बिल्कुल सही तरीके से किया गया, तो हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, एक दो तीन चार बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अगर अभी तक आपने नहीं किया तो प्लीज़ यार लाइक कर दीजिए, और एक शेयर तो ज़रूर बनता है, कम से कम एक शेयर नहीं, कम से कम अपने दोस्तों के साथ पाँच लोगों के पास ज़रूर शेयर किया करें। अगला पॉइंट, महानदी कितने प्रदेशों में विस्तृत है? महानदी जो है वो कितने प्रदेशों में विस्तृत है? तो ध्यान रखना है महानदी कहाँ से निकलता है, तो इसको भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये निकलता है छत्तीसगढ़ के जो सिहावा पहाड़ी है वहाँ से, ठीक है। छत्तीसगढ़ में रायपुर के पास सिहावा पहाड़ी से निकलता है और ये तीन राज्यों में बहता है। तीन राज्यों में कौन-कौन? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजाज सागर बांध बनाया गया है, बजाज सागर बांध किस नदी पर बनाया गया? तो यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, माही नदी पर बनाया गया बजाज सागर बांध, माही नदी पर, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट्स, सुरसुती और जवाई किसकी सहायक नदियाँ हैं? सुरसुती और जवाई किसकी सहायक नदी है? मैं इससे पहले ही बता चुका हूँ कि अगर आप लुसेंस के Geography को कंप्लीट करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक को, तो अलग से उसका वीडियो बनाया गया, उस अलग से सीरीज उसका इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दी गई है, आप वहां पे जा कर के उस Geography को टॉपिक वाइज देख सकते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट कलेक्शन है लूसेंट बुक का, राइट। यहाँ पे हम लोग NCERT बेस्ड पे जो क्वेश्चन है उसको कवर कर रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे। सुरसुती जवाई किसकी सहायक नदी है? तो यहाँ पे कह सकते हैं ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा क्या, ए, यानी कि लूनी की सहायक नदी है। इसको याद रखना है, लूनी की सहायक नदी है। अगला पॉइंट्स की सुरमा नदी की उत्पत्ति कहाँ पे होती है, यानी उत्पत्ति स्थल कहाँ से? सुरमा नदी की। सुरमा नदी का उत्पत्ति स्थल हम कह सकते हैं मणिपुर, ऑप्शन बी मणिपुर। अगला पॉइंट्स जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, ट्रांस हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियां कौन सी है? ट्रांस हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियां कौन सी हैं? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, यानी सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र, ये सभी ट्रांस हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियां हैं। तो right answer will be option D.